हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये तीन चैनल का दोस्तो चेसर है इसके कनेक्शन करना बताऊंगा आप कैसे इस तरह के चेसर के कनेक्शन कर सकते हो ठीक है ना ये दोस्तो हमारा है चेसर तीन चैनल का ये जो आप सामने देख रहे हो ये हमारे स्पीड कम लिखावा भी है क्योंकि दोस्तों दिवाली आनी वाली है ठीक है तो आप जो हमारी इस तरह की सिंपल जालर होती है इन्हें इस चेसर की मदद से बहुत अच्छे तरीके से जला सकते हूं वो भी कलर फुल ठीक है तो कैसे कनेक्शन करना है वो सब इस वीडियो में आप देख हुआ है तो यह हमारे तीनों फेस के वायर जिस पर हमने तीनों यलो कलर के वायर कनेक्ट कर दी है और यह जो सी लिखा हुआ है इस पर हमने बिलैक वाला वायर कनेक्ट किया हुआ है ठीक है ना तो हमने वायर पहले ही कनेक्ट कर लिए दोस्तों ठीक है जिससे हमें कनेक्श ने का connection कर सकते हो एक चैनल पर आप 50-60 ज्ञालर लगा सकते हो इस तरह की तो अभी हम connection करना शिखा रहे हैं आपको दिखान से देखेगा तो हमने यह तीन ज्ञालर ले हुई है तो तीनों ज्ञालर का हमने एक एक वायर अपना इस तरह से एक जगा कर लिया ठीक है तो यह तो हमारे तीन ज्ञालर हैं तीनों वायर जो हमने एक जगा किये हैं अभी हम जो चेसर का वायर है ब्लैक वाला यह देखी इस पर हम इसे connect करेंगे क्योंकि इस पर लिखावा भी है हाँ पर common तो common का मतलब होता है दोस्तों सभी पर हमारा वायर लगेगा ठीक है तो हमने तीनों फेस हैं ठीक है ना ऐसा नहीं है कि दोस्तों आप तीन ही जहलर जला है आप एक चैनल पर ऐसी पचास जहलर जला सकता हो ठीक है ना क्यूंकि हमारा तीन किलो वाट का चेसर है तो अभी मैं खाली connection करके दिखा रहा हूं कि इस तरह से आप connection करेंगे तो दोस्तों देखिएगा अब कैसे इसके connection हमें करने है तो अभी हम यह जो तीन जहलर आपको सामने दिख रही है तो सबसे पहले जो हमरी पहले वाली जहलर है इसका हम एक वायर लेंगे क्योंकि यह तीन जहलर है तो तीनों का जो एक एक वायर अभी बचा हुआ है इन्हे हम connect करेंगे तो पहला वायर लिया हमने पहली जहलर का और इस पर इस तरह से connect कर दिया यह देखिएगा दोस्तों आप ऐसे ही दोस्तों एक चैनल पर पचास जहलर का वायर connect करेंगे ठीके ना मैं खाली connection करके दिखा रहा हूं ताकि आपकी समझ में आ जाए अब यह दूसरे वाली जहलर है इसका दूसरी जहलर का जो एक वायर बच गया था उसे हम यह दूसरे वाला जो वायर है यलो कलर का इस पर हम connect करतेंगे इस तरह से ठीके ना दोस्तों यह हमारा connect होई गया अब उसके बाद में यह तीसरा वायर है हमारा तो यह तीसरी जहलर है हमारा इसका व होती है पचास कनेक्ट कर सकते हो ठीक ना एक चैनल पर दोस्तों तीन चैनल है तो आप उसी हिसाब से लगा सकते हो ठीक है ना पचास एक चैनल पर पचास एक पर पचास एक पर तो इसमें कुल मिला गया आप तेड़ सो जहलर लगा सकते हो ज्यादा भी लगा सकते हो दोस्तो क्योंकि हमारी जो एक जहलर होती है पांच वाट की होती है तो इसी हिसाब से आप calculate करके अपनी जहलर लगा सकते हो तो यह हमारे सामने एक electric board रखा हुआ है तो अभी हम chaser के wire इसमें लगाते हैं board में अद आपको दिखाएंगे जला करके कैसे हमारा work करता है इसकी speed कम जादा अभी आपको करके दिखाने वाले हैं दोस्तों तो वीडियो में लाच तक बने रहना तो पहले हम इस chaser के जो वायर है ने अच्छे से कर लेते हैं उसके बाद में इस board में हम लगाएंगे कि दोस्तों बाइर को आपको अच्छे से लगा लेना है ठीक है तो यह वायर हमारे इसके लगेए इस लेंश में अभी हम हम इस में चैशर में आपको पावर दे करके दिखाएंगे, तो अभी देखे कर दोस्तों हम स्वीच ओन करते हैं, यह अपने स्वीच ओन कर दिया, तो दोस्तों देखे यह हमारा चैसर इस तरह से काम करेगा, ठीक है, तो आप एक चैनल पर दोस्तों अपने हिसाब से 50-60 जहल को देखिए तो इस तार से हमारा चेसर काम करता है ये जो हमारी सिंपल लाइए मार्केट में सश्ति मिलती है थी कि तो आप 25 से 30 रूपे जहलेड़ मिल जाती है तो इस तरह की सीमपल जहले लें ले करके राप इस चेसर की मतद़ से इन्हें लागा सकते हो अपने घर को अच्छे से डेकुरेट कर सकते हो क्योंकि दोस्तों आपको भी पता है दिवाली आने वाली है तो इस दिवाली आप इस तरह का चेसर लाइए और इस तरह से आप कम जादा इसकी speed कर सकते हो तो दोस्तों मिलते हैं इस नेक्षी वीडियो में तब तक के लिए बाबाई